नमस्कार दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी की जो परीक्षा है इसकी तैयारी बार बार हमारे पास मैसेज आते हैं कि क्या बिना कोचिंग के हो सकती है और बिना कोचिंग की तैयारी करने के लिए क्या क्या आपको ज़रूरत होगी, कैसे आप इसको पास कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। अगर आप मैसेज करके मुझसे पूछते हैं तो मैं आपको रिप्लाई भी करता हूं, फ़ोन भी आप करते हैं। जब मेरे पास समय रहता है तो मैं बात कर पाता हूं, कभी-कभी नहीं कर पाता हूं। इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूं कि आप आसानी से तैयारी कैसे कर सकते हैं। जो ये शब्द है कि घर बैठ के करें तैयारी, इसका मतलब ये नहीं है कि चुपचाप बैठे रहें घर पे और आराम से तैयारी हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि हाँ, आपको बहुत इधर-उधर भटकने की जरूरत नहीं है। आपके पास कुछ मटेरियल हो, आपके पास कुछ टेस्ट हो, आपके पढ़ने का कुछ एक अच्छा सा तरीका हो, अच्छी सी लाइन लेंथ आप जानते हो, प्रश्न कैसे आएंगे, कहाँ से आएंगे, और एक अच्छा ट्रैक हो जिस पर आप तैयारी करें तो आपकी सफलता सुनिश्चित है। क्योंकि परीक्षा पास करने के लिए कोचिंग ज्वाइन करना, परीक्षा पास करने के लिए कहीं जाके बाहर रहना, ऐसा कोई अनिवार्य शर्त नहीं है जिसके बिना ये नहीं हो सकती। तो कैसे करें कि आप परीक्षा को पास भी कर जाएं और बहुत ज्यादा आपको दिक्कत ना हो। आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही, लेकिन पढ़ाई क्या करनी है यहां पर मुद्दा यह है। आपके पास एक सबसे जरूरी चीज है कि सामग्री होनी चाहिए जिसको आप पढ़ें। सामग्री बहुत है मार्केट में, आप किताब की दुकानों पर जाएंगे, BEO परीक्षा नाम से ही सैकड़ों बुक आपको मार्केट में मिल जाएंगी। अब कौन सी बुक लें, ये बहुत बड़ी समस्या है। कौन सी बुक अच्छी है, कौन सी बुक खराब है, इसका फैसला कैसे करें। तो सबसे पहले तो चुनाव यही करना है कि एक गुड मटेरियल आपके पास होना चाहिए, अच्छी सामग्री होना चाहिए। तो ये गुड मटेरियल क्या होता है, कैसे आप पहचानेंगे। और दूसरी जो जरूरत होती है कि पेपर कैसा आता है, पेपर जो है वो कैसा आता है, यानी कि जो क्वेश्चंस का लेवल है वो कैसा है इसमें, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। जहां तक पेपर की बात है तो ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर हम लोग देखते हैं, तो ओल्ड ईयर के जो क्वेश्चन पेपर होते हैं वो हमारे लिए बहुत अच्छे एक समझ लीजिए ट्रैक दिखाते हैं और अच्छे मार्गदर्शक होते हैं कि पेपर आगे कैसा आएगा। लेकिन ये परीक्षा क्योंकि हर साल आयोजित नहीं होती है तो इसमें हर साल के पेपर भी नहीं है। 2006-7 में एक बार एक पेपर हुआ था या उसके पहले का एक दो पेपर होगा। कहने का मतलब इधर 10-15 सालों में ये पेपर नहीं हुआ, तो कैसे पुराना पेपर लाएं। और तीसरी चीज है कि अभ्यास कैसे करें, प्रैक्टिस कैसे करें।
प्रैक्टिस कैसे? अगर ये तीन काम आप कर ले जाएं, अच्छी सामग्री पढ़ लें, पुराने प्रश्नों को देख लें, पेपर कैसा आता है एक आइडिया हो जाए, उसके अकॉर्डिंग पढ़ लें और उसके बाद में लगातार अभ्यास करते रहें। क्योंकि मेरा कहना है कि ज्ञान आप अर्जित कर सकते हैं, ज्ञान आप कहीं से भी ले सकते हैं, किताबें पढ़ के, तो पढ़ने से ज्ञान तो बढ़ सकता है, लेकिन सफलता जो है वो अभ्यास से आती है, प्रैक्टिस करने से आती है। ये चीजें हैं जो आपको करना है। अब ये सामग्री मार्केट में कोई एक दो ऐसी नहीं है कि मैं बताऊं। एक बार मैं एक वीडियो डिस्कस किया है मैंने और उस वीडियो में मैं बता चुका हूं कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। कई किताबें मैंने उसमें बताई थी, वो वीडियो आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक रहेगा। ये किताबें आपको खरीदनी पड़ेंगी, आप किताबें खरीदेंगे या आपके पास कोई पुराना मटेरियल होगा, उसमें ये समस्या रहती है कि आउटडेटेड मटेरियल हो सकता है वो, तो कई चीज़ें जो पूछी जाती हैं वो लेटेस्ट आंकड़ों के आधार पर होती हैं, तो उनको आप कैसे मैनेज करें। तो इनका एक सोल्यूशन हमने निकाला है, हमारी टीम ने मिलकर एक सोल्यूशन निकाला है। इन समस्त चीज़ों की एक जगह पे अवेलेबिलिटी कराने का सोल्यूशन है, यानी कि एक अच्छा गुड मटेरियल आपको मिल जाए, आपको क्वेश्चंस का आइडिया दे दिया जाए कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और उससे भी अच्छी बात है कि आपको इसको पढ़ना पड़ेगा तो आपको टारगेट दे दिया जाए, रोज का टारगेट, और ये टारगेट आप पूरा करके और इसका टेस्ट देते रहें। कहने का मतलब केवल टारगेट ही ना दिया जाए, उसका टेस्ट भी ले लिया जाए कि टारगेट पूरा हो रहा है या नहीं। ऐसी कुछ योजना है हमारी IAS prep academy की। तो अगर आप इसको चाह रहे हैं कि ऐसी तैयारी आपकी हो जाए, घर पे बैठ के आप तैयारी कर सकें, तो इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके बाद में जब आपकी ये तैयारी हो जाए, आप टेस्ट भी दे लें, टॉपिक भी पढ़ लें, तो आपकी प्रैक्टिस के लिए टेस्ट सीरीज आपकी करा दी जाए, टेस्ट करा दिया जाए। और जो ये टेस्ट हो वो कुछ इस तरीके का हो जैसा आजकल यूपीपीएससी कमीशन जो है पूछ रहा है, वैसे प्रश्न इसमें हो। तो इन समस्त समस्याओं का एक सिंगल समाधान, वन विंडो सॉल्यूशन आप कह सकते हैं इसको, हमने आपके लिए लॉन्च किया है, जिसको आप फॉलो करके ये परीक्षा पास कर सकते हैं, घर पे बैठ के तैयारी कर सकते हैं। अलग-अलग मैसेज का जवाब देना कई बार संभव नहीं हो पाता है, इसलिए मैं आपसे यहाँ ये चीजें बता रहा हूं। अब इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, इसके दो तरीके हैं।
उन तरीकों को मैं आपको बताना चाहता हूं। उसके पहले आप विचार विमर्श कर लीजिए कि हाँ ऐसा क्या हो सकता है, क्या ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं कि अगर आप अच्छी सामग्री पढ़ लें, पेपर के क्वेश्चंस का आइडिया आपको हो जाए और प्रैक्टिस आप कर डालें, टेस्ट दे डालें, दस बीस टेस्ट अगर आपके हो जाएं तो कैसा रहेगा। अगर लग रहा है आपको फायदेमंद है तो मैं उसका तरीका बता रहा हूं, आप ये कोर्स कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। एक तरीका है कि आप WWW.UPPSCTARGET.COM website पे जाइए और यहाँ पर BEO test series ये देखिए लिखा हुआ है और इस टेस्ट सीरीज को आप यहाँ से परचेज कर लीजिए। यहाँ पर जब आप टेक टेस्ट क्लिक करेंगे, टेक टेस्ट क्लिक करने के बाद में आपको ये टेस्ट मिल जाए। एक तरीका ये हो सकता है। दूसरा तरीका है, अगर आपको ये सारी चीज़ें थोड़ी सी कठिन लगती हैं, लगता है कि नहीं ये ऐसे नहीं, थोड़ा सा हमको इसमें दिक्कत हो रही है और आप ऐसे पेमेंट करने में असुविधा महसूस कर रहे हैं, तो उसका दूसरा तरीका भी है। जब आप टेक टेस्ट करेंगे, इसमें आप सिंपल सा एक रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, तो इसमें दो कोर्सेज हैं आपके लिए। एक है फुल कोर्स जो पंद्रह सौ रुपये का है, इसमें हम मटेरियल भी देंगे और साथ में आपको टेस्ट भी टॉपिक वाइज कराएंगे, टेस्ट भी आपको दिए जाएंगे, डे बाय डे का टारगेट होगा, वीडियो क्लासेस भी जहां पे ज़रूरत होगी मिलेंगी और टेस्ट इसमें दस कराए जाएंगे। तो एक तो ये हो गया। दूसरा देखिए राइट साइड में यहाँ पर दिया हुआ है खंड शिक्षा अधिकारी की टेस्ट सीरीज। ये ट्वेंटी टेस्ट सीरीज का एक पैकेज है। इस टेस्ट सीरीज के अंतर्गत हम बीस टेस्ट करेंगे और उनका पूरा पेपर आपको मिलेगा। ये दो ऑप्शन आपके सामने हैं, जो आपके लिए उचित हो वो आप परचेज कर सकते हैं। तो एक तो तरीका ये हुआ कि डायरेक्ट आप यहाँ से, क्योंकि मेरे अकाउंट से ये ऑलरेडी परचेज्ड है इसलिए ऐसा लिख के आ रहा है। आप जैसे टेक टेस्ट करेंगे यहाँ पे तो आप इसमें यहाँ से बाय कर लें और आराम से अपनी लॉगिन आईडी जो आपकी है उस पे टेस्ट को ऐड कर लें और आप उसको करते रहें। सोलह तारीख से ये स्टार्ट हो रहा है फुल कोर्स और टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है सत्रह तारीख से। अगर आपको इन चीज़ों में असुविधा होती है, आपको लगता है कि नहीं मैं इसमें थोड़ा सा असुविधा महसूस कर रहा हूं, ऐसा नहीं, थोड़ा सा और आसान होना चाहिए, तो आप मुझे BEO full course लिखकर, BEO full course लिखकर व्हाट्सएप नंबर है six three zero seven two eight one two one two पर BEO full course, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ना, तो मैं फिर से लिख दे रहा हूं BEO full course, ये लिखकर आप मैसेज कर दें। ये वन टू वन टू है, ध्यान रखिएगा। तो इसको मैसेज कर दें तो आपको ये सामग्री कैसे मिलेगी ये सूचना दे दी जाएगी। तो ऐसे आप घर पे बैठ के आसानी से इस परीक्षा को पास कर सकते हैं, इसकी तैयारी कर सकते हैं। बाकी आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप उन ऑप्शंस को यूज कर सकते हैं।
किताबें खरीद सकते हैं, अन्य जो जगहों पे लोग सुविधाएं उपलब्ध करा रहे हैं उसको ले सकते हैं। अगर आप ये कोर्स चाह रहे हैं तो आप 10 तारीख तक एडमिशन ले लीजिए, जिससे कि आपको कम पैसे में एडमिशन मिल जाएगा, नहीं तो आगे फीस बढ़ सकती है।